एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल Dhakad Online Study में। दोस्तों इस वीडियो में हम शैक्षिक योग्यता परीक्षा क्लास 10 का ये वीडियो है और STSE exam 2022 से संबंधित हैं, जिसके अंदर सेट से रिलेटेड यानी कि इसके अंदर आपको भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान आदि सब्जेक्ट के जो जो क्वेश्चन आपको पूछे गए हैं वो क्वेश्चन जो है इस वीडियो में हम बताएंगे आपको। बोर्ड के द्वारा जारी की गई ऑफिशियल आंसर की के द्वारा आपको आंसर बताए जाएंगे। और सेट का ये पेपर है जो STSE exam 2022 के क्लास 10 से संबंधित हैं। तो यहाँ पर फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला जो प्रश्न है, भौतिक राशि जिसका मात्रक न्यूटन पर केजी है, न्यूटन पर केजी किसका मात्रक है? तो आपको पता होगा न्यूटन पर केजी यानी कि न्यूटन का जो मात्रक होता है वो केजी इंटू में मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है और बटाव में केजी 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 से केजी कट जाएगा, यानी कि मीटर पर सेकंड स्क्वायर बच जाएगा जो त्वरण का मात्रक है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, यदि वस्तु एम व एन के द्रव्यमान क्रमशः आठ के जी व बत्तीस के जी है तो, तो इस कंडीशन में इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, यानी एन का जड़त्व एम से अधिक होगा। जिस वस्तु का द्रव्यमान अधिक होता है उसका जड़त्व भी जो है अधिक होता है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें कि चार के जी द्रव्यमान की एक वस्तु एक चिकने फर्श पर 20 मीटर पर सेकंड के एक समान वेग से सरल रेखा में गतिमान है, वस्तु पर कार्यरत परिणामी बल है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य। चिकने सतह पर जो है वस्तु पर परिणामी बल शून्य होता है, तो शून्य is right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर, दो सौ के जी और चार सौ ग्राम द्रव्यमान की दो वस्तु एक ही रेखा के अनुदिश एक ही दिशा में क्रमशः चार मीटर पर सेकंड और दो मीटर पर सेकंड के वेग से गति कर रही है, तो उनके संवेगों का अनुपात। संवेग क्या होता है? द्रव्यमान तथा वेग के गुणनफल को संवेग कहते हैं। द्रव्यमान तथा वेग के गुणनफल को संवेग कहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी वन रेशियो वन, एक अनुपात एक, क्योंकि दो सौ को चार से गुणा करेंगे चार सौ और चार सौ को दो से, दो से गुणा करेंगे, नहीं दो सौ को चार से गुणा करेंगे तो आठ सौ हो जाएंगे और चार सौ को दो से गुणा करेंगे तो वापस आठ सौ, यानी कि आठ सौ से आठ सौ कट गया, एक अनुपात एक। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, जब वस्तु को द्रव में डुबोया जाता है तो उत्प्लावन बल वस्तु पर कार्य करेगा। तो उत्प्लावन बल वस्तु पर ऊपर की ओर कार्य करता है, ऊर्ध्वाधर दिशा की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, मुक्त पतन वाली सभी वस्तुओं का त्वरण। मुक्त पतन वाली सभी वस्तु का त्वरण क्या रहता है? नियत होता है। तीसरा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, चांदी का आपेक्षिक घनत्व सात पॉइंट छह है, पानी का घनत्व एक ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब है, ऐसा ही मात्रक में चांदी का घनत्व होगा। तो सातवें का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, सात पॉइंट छः इंटू दस की घात तीन के जी मीटर क्यूब।
नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व की बात करें तो पद सेकंड फर्स्ट और में गुरुत्वीय बल द्वारा किए गए कार्य के लिए सही संबंध है। तो गुरुत्वीय बल के द्वारा कार्य किया गया में सही संबंध बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि डब्ल्यू वन बराबर डब्ल्यू सेकंड, डब्ल्यू वन बराबर डब्ल्यू सेकंड, क्योंकि यहाँ पर दूरी बराबर है, एच का मान दोनों के लिए बराबर है, तो कार्य भी जो है बराबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अगर हम, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कांच का अपवर्तनांक दे रखा है यहाँ पर एक पॉइंट पाँच जीरो है। यदि वायु में प्रकाश की चाल तीन इंटू दस की घात आठ मीटर पर सेकंड है तो कांच में प्रकाश की चाल होगी। तो कांच में प्रकाश की जो चाल है इसका राइट आंसर हो जाए ऑप्शन नंबर टू, दो इंटू दस की घात आठ मीटर पर सेकंड, यानी आपको गुणा करना है इससे तो राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बिंब दूरी, प्रतिबिंब दूरी तथा गोली दर्पण की फोकस दूरी एफ में सही संबंध है, यानी दर्पण का सूत्र, दर्पण का सूत्र क्या होता है? Option number four, one upon V plus one upon U बराबर वन अपॉन एफ। यहाँ पर ये जो सूत्र है ये लेंस वाला है जिसके अंदर माइनस लग रहा है, प्लस वाला जो है दर्पण का सूत्र हो जाएगा, वही हमसे पूछा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्लस दो डायमीटर क्षमता के लेंस की प्रकृति एवं फोकस दूरी होगी। दो डायमीटर क्षमता के लेंस की जो फोकस दूरी और प्रकृति होगी वो क्या होगी? ये उत्तल लेंस होगा और इसकी फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर होगी, फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर होगी और उत्तल लेंस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 16 नंबर है, किसी अवतल दर्पण के कारण समान साइज का वास्तविक उल्टा प्रतिबिंब प्राप्त होता है जब बिंब रखा हो, जब बिंब रखा हो, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि सी पर, बिंब कहाँ रखा हो? सी पर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, तारे के टिमटिमाने का कारण है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वायुमंडलीय अपवर्तन, चौथा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन की बात करें, मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकसित कर सकता है, ऐसा हो पाने का कारण है, तो ऐसा किस कारण से होता है? तो नेत्र के समंजन क्षमता के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की बात करें तो यदि किसी परिपथ के दो बिंदुओं के बीच दो कूलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में दो जूल कार्य किया जाता है तो उन दो बिंदुओं के बीच विभवांतर होगा, तो उन दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट का होगा, एक वोल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी, किसी घर में नवंबर महीने में ऊर्जा की सौ यूनिटें व्यय होती है, इसका मान जूल में होगा। जूल में क्या होगा ऊर्जा का मान? तीन पॉइंट छः इंटू दस की घात आठ, तीन पॉइंट छः इंटू दस की घात आठ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की बात करें, किसी वैद्युत शक्ति की वैद्युत शक्ति दी जाती है, वैद्युत युक्ति की वैद्युत शक्ति दी जाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाए option number two, option number two है जो आई वी, यानी पी शक्ति यानी पावर का मात्रक हो जाएगा पी बराबर आई वी, विद्युत शक्ति विद्युत धारा इंटू वोल्टेज यानी विभवांतर। बाईसवां क्वेश्चन है, ए बी के मध्य तुल्य प्रतिरोध बताना है, तो आप इसको सॉल्व करके आंसर फाइंड कर सकते हैं। दो ओम इसका जो है आंसर आ जाएगा। यहाँ पर आपको पहले समांतर क्रम और फिर श्रेणी क्रम दोनों से जो है इसको सॉल्व करना है। तेईसवें का आंसर की बात करें तो वह युक्ति जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है, विद्युत को यांत्रिक ऊर्जा में कौन सी युक्ति बदलेगी, तो विद्युत मोटर बने बदलेगी। और यांत्रिक को विद्युत की बात करें तो विद्युत जनित्र हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 की बात करें, किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र, परिनालिका के भीतर के चुंबकीय क्षेत्र की बात करें तो वो सभी बिंदुओं पर हमेशा समान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 की बात करते हैं, एक प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति जो है 50 हर्ट्ज है। प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति 50 हर्ट्ज है, वह कितने समय पश्चात अपनी दिशा उत्क्रमित करती हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक बटा सौ सेकंड के बाद। क्वेश्चन नंबर 26 जो है अपने रसायन विज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन है ये, और टोटल सेट के अंदर 29 आपको क्वेश्चन मिलेंगे, 90 जो है टोटल इसके अंदर क्वेश्चन मिलेंगे। तो 26 क्वेश्चन की बात करते थे, घनत्व का मात्रक है, घनत्व का मात्रक क्या होता है, किलोग्राम प्रति घन मीटर, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। सत्ताईसवां है, निम्नलिखित में से ऊर्ध्वपातक है, तो ऊर्ध्वपातक जो है वो अमोनियम क्लोराइड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28 की बात करें हम तो 28 एरोसोल का उदाहरण है। एरोसोल का उदाहरण जो है वो हमारे पास बादल है, बादल जो है वो एरोसोल का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम 29 नंबर, दूध से क्रीम को पृथक करने की विधि है। दूध से क्रीम को पृथक करने की विधि जो है वो अपकेंद्रण विधि है, अपकेंद्रण। क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करें, निम्नलिखित में से अधातु है, अधातु, अधातु आपको बतानी है, तो अधातु कौन सी हो जाएगी, यहाँ पर हो जाएगी ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो है अधातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी वन नंबर है, निम्नलिखित में से यौगिक है, तो यौगिक हो जाएगा यहाँ पर जल, जल एक यौगिक है। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है, तो रासायनिक परिवर्तन लोहे में जल लगना ये इसका उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, अमोनियम सल्फेट का अणुसूत्र है, तो अमोनियम सल्फेट का अणुसूत्र जो है एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, जीरो पॉइंट पाँच मोल एन टू गैस का द्रव्यमान होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, चौदह ग्राम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की बात करें तो zinc plus copper sulphate, zinc sulphate plus copper, ये कौन सी प्रकार की अभिक्रिया है, तो ये एक विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, रक्त का आपको पीएच बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री यानी सेवन पॉइंट फोर।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, बेकिंग सोडा यानी खाने का सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट का सूत्र बताना है, तो वो हो जाएगा N H C O three. Next question thirty eight number है, क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है वो दो आठ सात हो जाएगा, क्योंकि क्लोरीन जो है सत्रह नंबर पर आता है तो दो आठ सात यानी सत्रह हो जाएंगे। Question number thirty nine number है, सक्रियता श्रेणी के आधार पर सबसे अधिक क्रियाशील धातु, तो सबसे अधिक क्रियाशील धातु जो है सोडियम हो जाएगा। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, इसका I F I U P S C नाम आपको बताना है। ये जो है वो प्रोपेनोन का जो है I I U P S C name हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, यहाँ पर भी आपको जो है ये किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो ये जो है एस्टरीकरण अभिक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है C U O plus H two C U plus H two O, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये रेडॉक्स अभिक्रिया है, इसमें ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों साथ में हो रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री की बात करें तो धातु कार्बोनेट की अम्ल के साथ अभिक्रिया होने पर उत्पन्न होने वाली गैस हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर जो है आगे नेक्स्ट फोर्टी फोर है, निम्नलिखित में से सर्वाधिक धात्विक गुण वाली धातु है, तो मैग्नीशियम जो है सबसे धात्विक ज़्यादा गुण होते हैं इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी फाइव है, जो इलेक्ट्रॉन विन्यास दो सात वाला तत्व है, जिसका इलेक्ट्रॉन विन्यास दो और सात है, ये नौ नंबर पर फ्लोराइन आता है, फ्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है। आधुनिक आवर्त सारणी जो है वो परमाणु संख्या पर आधारित है। फोर्टी सेवन नंबर है, एक आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर, बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की धात्विक प्रकृति घटती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, निम्नलिखित में से किस तत्व के दो कोश हैं तथा दोनों पूर्ण भरे हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नियोन। नियोन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन की बात करें, संतरे में पाए जाने वाला अम्ल जो है वो सिट्रिक अम्ल हो जाएगा। टार्ट्रिक इमली में पाया जाता है, लैक्टिक दूध दही में पाया जाता है, ऑक्सिलिक जो है वो संतरे वगैरह में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर, एक तत्व X X C L three सूत्र वाला क्लोराइड बनाता है, तत्व का नाम है, तो तत्व का नाम जो है एल्यूमिनियम हो जाएगा। अब जो क्वेश्चन है वो आपके जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी से रिलेटेड है, जिसके अंदर आपको वनस्पति शास्त्र और बायोलॉजी दोनों के क्वेश्चन मिलेंगे। तो 51 नंबर क्वेश्चन है, कोशिका का शक्तिग्रह यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल क्वेश्चन है। कोशिका का शक्तिग्रह माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं, जिसे कोशिका का बिजली ग्रह, कोशिका का पावर हाउस, सभी जो है इसी के नाम है। बावनवा क्वेश्चन है, एड्स रोग किसके द्वारा होता है? तो एड्स रोग अपने वायरस के द्वारा होता है, एड्स का वायरस होता है, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम।
तिरपनवा क्वेश्चन है, नग्न बीजी पौधे किस पादप समूह को कहते हैं? तो नग्न बीजी जिसके अंदर बीज नहीं होते हैं, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा जिम्नोस्पर्म। एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म दो प्रकार के होते हैं, तो जिम्नोस्पर्म जो है इसका राइट हो जाएगा। फिफ्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस की मात्रा होती है, तो नाइट्रोजन गैस की मात्रा जो है वो सेवेंटी एट परसेंट होती है। फिफ्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, ग्लूकोज के विखंडन से पाइरुवेट बनने की क्रिया होती है, तो इसका राइट आंसर है कोशिका द्रव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है छप्पनवा, पादप में फ्लोएम उत्तरदायी है, तो फ्लोएम जो है वो भोजन के वहन के लिए उत्तरदायी है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स है, फिफ्टी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि संदमन पादप हार्मोन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एब्सिसिक अम्ल। एब्सिसिक अम्ल जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट है, पुष्प के किस भाग से फल बनता है? तो पुष्प के अंडाशयी भाग से फल बनता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन की बात करें, आहार श्रृंखला में प्रथम पोषी स्तर है, तो राइट आंसर हो जाएगा उत्पादक। उत्पादक जो है प्रथम पोषी स्तर है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी की बात करें, राजस्थान में जल संग्रहण तकनीक है, तो जल संग्रहण तकनीक खादिन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन जो है ये आपके जूलॉजी से संबंधित है। जब दायां आलिंद फैलता है तो रुधिर प्रवाह की दिशा एक प्रकार होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक शरीर में विऑक्सीजनित। सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन है, विद्युत आवेग के द्वारा सूचनाओं को शरीर के विभिन्न अंगों में संवहन हेतु विशिष्टीकृत है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यूरॉन्स। सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, संकरण प्रयोग में प्रभावी लक्षण को सर्वप्रथम अभिव्यक्त करने वाली पीढ़ी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number two F one पीढ़ी। सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से प्राणी में मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, रक्त में शर्करा स्तर का नियमन कौन सा हार्मोन करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा insulin hormone. Question number sixty six है, मस्तिष्क का भाग जो शरीर की संस्थिति तथा संतुलन के उत्तर लिए उत्तरदायी हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुमस्तिष्क। दूसरा जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिक्सटी सेवन नंबर है, जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है, तो जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ आर्थ्रोपोडा है। सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन है, वायरस जनित रोग है, तो वायरस जनित रोग जो है वो एड्स है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन है, निम्नलिखित में से कौन द्विपार्श्व सममित एवं त्रिकोरक जंतु का उदाहरण नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टार फिश। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, कोशिका का सबसे पहले पता कौन से वैज्ञानिक ने लगाया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में जो है लगाया था। अब जो क्वेश्चन है वो आपके मैथ्स से रिलेटेड है, तो इनके हम डायरेक्ट आपको आंसर बता देते हैं, आप सोल्व करके देख सकते हैं। सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा एक नौ। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन का जो है आंसर होगा वो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री माइनस तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें के का मान निकालना है। वाई अक्ष का समीकरण आपको बताना है सेवेंटी थ्री में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, एक्स बराबर जीरो हो जाएगा। सेवेंटी फोर में जो है यहाँ पर आपको समद्विभाजक दे रखा है, तो कोण बताना है।
तो यहाँ का राइट आंसर हो जाएगा सेवेंटी फोर का, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, एक सौ पाँच डिग्री। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, इसमें जो है आपको त्रिभुज की दो भुजाएं दे रखी है, परिमाप दे रखा है, उसका क्षेत्रफल बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, इक्कीस रूट ग्यारह, हीरोन के सूत्र से ये करना है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, यदि लंबवर्ती शंकु का एक क्वेश्चन है, इसमें शंकु का आयतन बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, पिचहत्तर छियालीस घन सेंटीमीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question seventy seven number है, बंटन की बारंबारता पाँच की बारंबारता बतानी है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, चार। सेवेंटी एट नंबर है, पासे को एक बार फेंका जाता है, अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता, ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा एक बटा छः, एक बटा छः इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन जो है, संख्या एक सौ छियानवे में अभाज्य गुणनखंड में अभाज्य गुणनखंडों की घातों का योग कितना हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, चार जो है वो राइट हो जाएगा। एटी नंबर क्वेश्चन है, अल्फा और बीटा बहुपद के शून्यांक है तो one upon alpha plus one upon beta का मान क्या होगा, तो माइनस दो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट्टी वन में आपको जो है आयताकार बाग की लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, अर्ध परिमाप दे रखा तो लंबाई बतानी है, तो इसकी लंबाई आ जाएगी बीस मीटर। एटी टू नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर मूल वास्तविक नहीं होंगे यदि मूल वास्तविक नहीं होने की क्या कंडीशन होगी, B square is less than four S C, B square का मान फोर एस सी से कम होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एट्टी थ्री की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, सोलह जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। समांतर श्रेणी के योगफल से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। और 84 नंबर क्वेश्चन जो है, यह रेखाखंड को जो है तीन अनुपात एक में बांट रहे हैं, तो विभाजन करने वाले बिंदु के निर्देशांक बताने, तो इसका right answer option number two हो जाएगा seven three. Eighty five number question में जो है आपको त्रिकोणमिति से संबंधित है, टेन टू ए बराबर कोट ए माइनस अट्ठारह दे रखा, तो टू ए न्यून कोण है तो ए कमा टेन टू ए को कोट जो है कोट में चेंज करेंगे हम नब्बे माइनस टू ए लिख के, फिर ये इसका आंसर आ जाएगा, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन छत्तीस डिग्री हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटी सिक्स की बात करें, छः मीटर ऊंचे खंभे की छाया दे रखी सूर्य का उन्नयन कोण, ये ऊंचाई और दूरी से संबंधित है और साठ डिग्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटी सेवन में जो है यहाँ पर स्पर्श रेखाओं की लंबाई से संबंधित क्वेश्चन है, एटी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू रूट एक सौ उन्नीस हो जाएगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर एटी एट जो है वृत्त के क्षेत्रफल से संबंधित है और एक नंबर यानी बयालीस सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा छायांकित भाग का। क्वेश्चन नंबर एटी नाइन की बात करें तो इसमें जो है गोले की त्रिज्या आपको बतानी है, इसका right answer option number four बारह सेंटीमीटर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो है इसमें जो है ये फॉर्मूला बताना किसका है, तो इसमें यू आई का क्या मान होगा, यू आई का मान आपको बताना है जो क्या होता है आप जानते हैं x minus a upon h. कल्पित माध्य सांख्यिकी का है, कल्पित माध्य से संबंधित ये क्वेश्चन है।
मैथ्स के क्वेश्चन के सॉल्यूशन के लिए आप हमारे चैनल की playlist में जाके क्लास टेन मैथ्स से जो playlist बना रखी है आप वहां से जाके जो है मैथ्स पढ़ सकते हैं, वहां पर आपको इन सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन जो है मिल जाएगा। तो ये था हमने STSE 2022 के कक्षा 10 का ये वीडियो था, जो सेट का एक कोड वाला पेपर था, जिसके अंदर हमने 90 क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, जो अपने तीनों साइंस और उसके बाद जो है मैथ्स से रिलेटेड इसके अंदर क्वेश्चन पूछे गए थे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को जरूर लाइक कर दे, और अधिक STSE के वीडियो देखने के लिए यानी 2019 से लगाकर अब तक के आप हमारे चैनल की playlist STSE में जाके देख सकते हैं। और अगर चैनल को आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर दे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।